जा सर्क्यूलर ची आपन इतके दिवस इतके महीने वाडबगत होतो होते फाइनली पबलीज जाले मित्रानों नमस्कार मी प्रोफेसर ओनक खाबे आणि मी अपले सगेंचा स्वागत करतो है आपले लाड़के चैनल आलसी एंजुनेर मादे मित्रानों पूने युनिवरसिटी चा रेगिलर समिस्टर चा एक्जाम चा बाप्तितलों ओफिशियल सर्क्यूलर नुकतत्स रिलीज जालेले तुमी जर चैनल वर नवी नसाल के माँ पहिलांदा माजा वीडियो पहाता सालाणी अजुन सुदा सब्सक्राइब केले नसेल ता प्लीज सब्सक्राइब करा तयाचा कारण असा कि आशी बरेशी सर्क्यूलर जाता ही आना रहेत आणी तैचा मदे जी छोटी-छोटी समझन गर जेशे चला तमा सुर्वात करूया है जे सर्कुलर है तीन परेशी सर्कुलर है खुप महतवाचा गोश्टी है चाम अधै सांगीतले सग्यात पहिलां पॉइंट तुम्ही अल्योडी सर्कुलर पाता है मित्राँनों क्लियरली संगीतलेला आहे कि एक्जाम जी आह आपले एक्जाम जयात त्या शुरू होतील याई शिवाई as usual एक तासाचा कलावधी आसेल आपले एक्जाम साथी आणी total 60 questions विचारले जातेल आणी त्या 60 questions पई की आपले आला 15 correct questions consider केले जातेल मंझे जी एक्जाम आसेल ती आपली 50 माक्षी आसेल आता याचानन तर बरेश्य विध्यारतां चाहा प्रश्ण होता की syllabus कमी केला जाहिल का तर मित्रा नो ना ही clearly सांगितले नंबर 2 वाला पॉइंट मदे की 100% syllabus consider केला जाहिल त्या मुले आपला syllabus जो आसेल तो 100% syllabus consider केला जाहिल आता मुद्दा आसा है की जा लोकान चाहता 1st year है और 1st year है और 1st year है त्या विध्यारतां साथी syllabus चाह बाप्तित का इसांगितले तर जी मुला 1st year ला है तैंचे जयुडे काही 1st semester चे papers आहे तैंचा साथी पहिला unit पहिला यूनिट पहिला सुरू केला तर 70% जो है तो syllabus कंसेडर केला जाहिल हाजो 70% syllabus आहे मित्रा नो हाँ फक्त आनी फक्त जी मुला 1st year ला आहे त्या विध्यारतां साथी बंजे for example जर तुम्हाला पहिला वर्षी सहा unit अस्तील तर त्याचा 70% मंजे साधारन 4 unit वरती तुमची exam होईल आसा हा काही सा अंदाज होई तो यहनने इथे सांग इतला है आता ही जी काई exam होईल यहांचा marks सका आशना रे तर यहांचे marks जेहते तुम्हाला student profile system मध हुन तुम्हा दिस्तिल तुम्हा score किती आलेला है आणी त्याचा नंतर तुम्हाला finally पॉइंट नंबर 5 मधे सांग इतला है कि प्रथम वर्षा चा मझे फर्स्ट यहर चा कही जा streams आएद तुम्हा एक्जाम जाएद त्या college level वल होतील तर बगा clearly arts सांग इतला है commerce सांग इतला है आणी त्याचा immediately नंतर तुम्हा पहू शकता है science साथी B.Sc. Biotech Animation BCA Science B.Sc. H.S. B.Sc. Regular अभियांत्री की साथी engineering साथी college level वर घेनयात यह सांग इतला है आता या सगयान बरोबर खूप लोकां सा हाइड आउट होता कि आमची इन semester रसते online exam आसेल कि मा एक engineering मदे सब्जेक्ट आहे fundamental of programming language FPL तर त्या तर त्या exams जाहेद त्या college level वरतीच होतील आणि colleges त्या बप्तितला timetable जे ते तुम्हाला देल आणि त्या नुसार तुम्हे जे internal marks आहेद ते web portal सुविधा वापरून ते ना ते marks university कडे 10 एप्रिल परंत देल लागेल मंजे तुम्हा जा इन सेमिस्टर चा exam साहे colleges कंड़क करेल तुम्हाला colleges देल हे पॉइंट नंबर 6 मते तन्नी क्लियर के लेले आता पॉइंट नंबर 7 मते तुम्ही पाहिला तर सग्यात महत्वाचा पॉइंट आहे तो मंजे regarding your प्राक्टिकल्स तर खूप मुलांचे डाउट्स होते प्राक्टिकल कशे होनार ओनलाइन होनारेत उफलाइन होनारेत तर बगा प्रत्थम ते द्वीतिया 6 मशत्रा टी या प्राक्टिकल्स होनारे तुम्हाला अलड़ी सांगीत लोगता कि 1-2-2 प्राक्टिकल्स होनारे तर ते प्राक्टिकल्स मत्र तुम्ही आत्ता एप्रियल को सुनिची एग्जामस होना राहे ती एक्जामस सम्पला सम्पला इमिजेट सुरू होना राहे और त्या सुरू जाला रहा ताल कि वbakल्क but थे। तुम्ट्रह सम्पली होना हे कि इमिजेटली तूम्चे 1st वेडियली डे के अट रही सलो होते हैं. सगे कॉलेज लेवल वर माक्स ये तील आणि या कॉलेज इस नी हे सगे माक्स ये अपलोड कराई चे वेब पोर्टल सुविधा मदे आणि मग युनिवर्सिटी परंतते सब्मिट कराई चे आहे तरहा खुब महत्वाचा पॉइंट है तुम्छे प्राक्टिकल्स इमेजेट असेल तर अल्रेडी सगे डीटेल्स जेते तुम्छा एसेमेज के वाए इमेल द्वारी येतील तर तुम्छा ओफिशेल जो है इमल लेड़े आणि एसेमेज जो है तो वर्किंग अशन गर जेचे मां आता पॉइंट नंबर टेन परत ऐस यूजूल है काही टेकनिकल रीज अजय तर अब जो है तुम्छा जो है साधरन सात एप्रिल पा शून मुख्य परिक्षे पुर्वी साधरन साथ एप्रिल पा सुन जेती मॉक्टेस जीए ती गेणार आहे त असे तेनी क्लियर्ली याचा मदे सांगीत ले आता बगईया आचा नंतर चा पॉइंट उम्हे का सगयत महत्वाचा पॉइंट है कि कॉलेजिस नी सगया स्टूडेंट्स चे जे मार्क्स आहेत इन सेमिस्टर चे आसो सगया उर्स परन्मों मार्क्स आहेत आता कही लोगांची 70 मार्क्स चे ग्जाम और अर्क्स चे अन्यों आधा है याई शिवा या वेड़ेला उनिवर्सिटी नी रिक्वेस्ट के लिए कॉलेजेस ना की प्लीजेस नी सुधा जर काही अडचान असल तर मुलनना मदद करेची याणी इनवे उनिवर्सिटी ला सुधा मदद करेची है शिवा ये मुलानना काई डाउट असल तर त्यानी स्टूडिन प्रोफाइल सिस्टीम वरून जायत त्या लोगिन करून अपले अतकरारी जायत ते थे नोन वो शकता है तर खुब बेसिक इनफोर्मेशन दिलेली है याई शिवा ये मुलानना आजूनेक डाउट असल की सर मा अपले जी एक्जामे ती घरून होना रेका का होना रे तम इतरा नो आत्ता परेंत तुम्हाला कल्ड़ चासेल अपसुल्यूटली तुम्ही एक्जाम तुम्ही घरून देऊ शकता है तो पॉइंट्स फक्त समझून गया याचा मदे जे काई सांगीत लेले आई होब तुम का हम लोग बेस सब्री से इंतजार कर रहे थे वो फाइनली पब्लिश हो चुका है हाई फ्रेंज इस इस रॉनक सर और मैं आप सब का स्वागत करता हो आपके प्यारे चैनल आलसी एंजिनेर पे दोस्तों पूने यूनिवर्सिटी के रेगिलर समिस्टर के रिलेटेड जो अब ही ऑफिशिल सर्क्यूलर है वो आज अभी इमिजेटली रिलीज हो चुका है और उसी के बारे में हम लोग आज बात करने वाले हैं अगर आप चैनल पे नए हो या फिर आप मुझे पहली बार देख रहे हो अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आ बात करते हैं यह सर्क्यूलर का पहला पेज आपको दिखाई दे रहा है इसमें एक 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 पॉइंट में क्या क्या बटाया गया है मैं आपको बताता हो पॉइंट नंबर वन में उन्ने ये क्लियर किया है कि जो आपकी एक्जाम होगी वह online मेथड से होगी एमसी क्यू format से होगी exam जो है वो 10th April से शुरू होगी इसका detail time table 25th March को जो है वो publish किया जाएगा अब इनी के साथ साथ overall timing जो exam का वो एक घंटे का रहेगा जहां पे आपको 60 questions पूछे जाएंगे उसमें से 50 correct questions आपके consider किये जाएंगे 50 mark की ये exam होगी ये उन्होंने यहां पे clearly बोला है दू जो first semester के exam है उसके लिए consider किया जाएगा regular semester के लिए consider किया जाएगा लेकिन जिन लोगों ने अभी first year में admission लिया जिनका college feb से शुरू हुआ था उन लोगों के लिए overall syllabus के 70% part में आपको सवाल पूछे जाएंगे for example अगर आपको 6 unit है आपके syllabus में तो consider कर लो 70% of 6 unit यानि की almost 4 unit के ऊपर आपका first year वालों की exam जो है वो conduct की जाएगी तो छोटा सा point है important point है आपको ये पता होना चाहिए अब इस exam के जो marks है वो आपको SPS मतलब student profile system के दुआरा जो है वो आपको धीरे-धीरे मतलब जैसे जैसे आउट हो रहे है उस तरीके से वो लोग आपको आपके marks जो ह जाएगा वो दोनो exams मतलब दोनो semester के exams खतम होने के बाद एक साथ ही आपको दिया जाएगा अब first year के ऐसे बहुत सारे streams है जिनकी exams जो है वो college level पे होंगी तो उसके बारे में उन्हेंने कुछ detail दिये देखो ये arts के लिए commerce के लिए law के लिए I hope आप सब लोग circular देख पारे औ और इसी के साथ साथ यहाँ पे science और engineering के लिए जो ME के all elective subjects है इन सारे लोगों की exams है वो सारी college level पे ली जाएगी अब इन ही के साथ साथ बहुत सारे लोगों ने ये भी पूछाता कि sir in semester exams का क्या तो आपकी जो in semester होगी online होगी sessional exam रहेगी ये जो exam है ये सारी की सारी exam जो है web portal use करके university तक almost 10th April तक के पहुचाना ज़रूरी है तो इन semester के बारे में आपको आपकी information मिल गई इसके बाद सबसे important point है point number 7 जिसमें आपके practicals के बारे में बात की है मैंने पहले भी बताया था कि दोनो semester के practicals आपके एक साथ होंगे अब ये किसी भी तरीके से हो online हो या फिर offline हो लेकिन आपकी 10th April की जो exam है वो खतम होने के बाद immediate basis पे आपकी practical exam जो हो शुरू हो जाएगी अब इस practical exams के लिए जो mini projects रहते है seminars रहते हैं इनके लिए जो externals available करा दिये जाते हैं वो अब नहीं किये जाएंगे तो college ही college level पे आपको आपके marks देगा और ये सारे marks college को web portal के ह इसी के साथ साथ एक बात clear है कि practicals immediately शुरू हो रहें दोस्तों यहाँ पे कही पे भी वो लोग gap नहीं रखेंगे और college ही आपको इसका time table देगा कोई अलग से circular इसके बारे में university publish नहीं करने वाली है इसी के साथ साथ जो भी है 25th March मैंने आपको बोला कि इस दिन जो है वो time table जो है वो आपका publish किया जाएगा जो भी आपकी information है time table से related आपका paper कब होगा वगर है यह सब कुछ आपको SMS या फिर email के द्वारा जो है वो बता दिया जाएगा इसके लिए आपका phone और आपका email ID जो है वो working condition में चाहिए यह तो obvious से बात है यह आपको पता होना ही चाहिए अ उन्होंने यहां पर clearly बोला है अब mock test के बारे में बता देता हूँ 10 April से exam शुरू हो रही है mock testing लोगोंने 7th April से जो है वो शुरू करने वाले है so that हमें अंदाजा आए किस तरीके से options रहेंगे किस तरीके से कहां पर click करना है इसकी clear idea हम लोगों को आ जाए अब इसके बाद देखो जो दिवांग students है उनके लिए 20 minutes जो है वो एक्स्ट्रा यह तो आपको पता है जो भी online MCQ exams होती है उसके लिए कहीं पे भी आपको revaluation का कोई scope नहीं रहता है री checking का कोई scope नहीं रहता है इसी के साथ साथ आपके जो भी इन semester के marks होंगे sessional exams के oral के marks रहेंगे यह सारे marks colleges को mandatory है कि जितने सारे students है उनके सारे students के marks जो web portal द्वारा university तक पहुँचने चाहिए तभी जाके एक साथ जब final result आएगा उसमें यह marks add-on होंगे otherwise यह marks add-on नहीं होंगे अब इसके बाद उनुने यह बोला है कि बहुत सरे लोगों के exam 70 marks की होती जैसे 30 marks की इंसे में और 70 marks का theory paper है लेकिन अभी तो 50 marks का paper है तो 50 marks की जो आपकी एक्जाम है इसके marks जो है वो 70 में as usual convert किये जाएंगे और out of 70 ही आपको आपके marks दिये जाएंगे अगर आपका 70 marks का exam ह है तो तो इसी तरीके से सबसे end में बहुत अच्छा point उन्होंने लिखा है कि अगर आपके कोई भी doubts होंगे तो आप student profile system में login करके आपके doubts जो है वो इस particular website से मतलब sorry login करके इस particular link पे आप लोग जो है वो आपके doubts जो है वो डाल सकते हो इसी के साथ university ने colleges को भी request करिए कि colleges भी help करिए so that university exam जो है वो सही तरीके से कंड़क करे I hope इस पूरे के पूरे circular की basic idea आपको मिल चुकी है accordingly telegram हो या फिर instagram हो में updates जो है वो वैसे भी वहां पर देते रहता हो कुछ भी अगर नहीं आ आ जाए time table आ जाए तो please आप लोग tuned रहिए so that आपको updated information जल्द से जल्द और सही तरीके से मिले तब तक के लिए thank you thank you so much